Bullet का इंजन इतनी तेज आवाज क्यों करता है? और आज आप आपके ही ब्रेन की एक ऐसी वीडियो क्लिप को देखने वाले हैं जिसे देख आपके होश भी जरूर उड़ जाएंगे। और आखिर रशियन एस्ट्रोनॉट्स मिशन पर जाने से पहले बस के टायर पर यूरिन क्यों करते हैं? ऐसे दिमाग को चकरा देने वाले रैंडम एंड interesting facts को जानने के लिए ट्रेमेंडस फैक्ट सीरीज का एपिसोड लास्ट तक जरूर देखिएगा।
Fact number 22.
दोस्तों, जब भी हम किसी भी रेस्टोरेंट में जाकर फूड को ऑर्डर करते हैं तो हमें घंटों उसकी सर्विसिंग का इंतजार करना पड़ता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इन सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए चाइना में रोलर स्केट रेस्टोरेंट को भी खोला गया है, जहां पर फूड सर्व कोई आम वेटर नहीं बल्कि प्रोफेशनल स्केटर्स करते हैं। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो वीडियो क्लिप दिख रही है वो चाइना की शंघाई की रोलर स्केट रेस्टोरेंट की है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से ये देख सकते हैं कि इस रेस्टोरेंट के वेटर कितने फास्ट और सटीक अंदाज में किचन से आपकी टेबल तक आपकी फेवरेट डिश को सर्व करते हैं। और यही वो कारण है जिसके चलते हुए इस रेस्टोरेंट को दुनिया की सबसे ज्यादा फास्ट सर्विसिंग वाले रेस्टोरेंट्स में से भी एक रेस्टोरेंट माना जाता है। और यह चीज वास्तव में लाजवाब है।
Fact number 21.
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि जब भी हम सोने जाते हैं तो हमारा ब्रेन अलग-अलग स्लीपिंग स्टेजेस से होकर गुजरता है, जैसे कि नॉन आरईएम और आरईएम स्टेजेस। तो ये तो बात हो गई हमारी स्लीपिंग स्टेजेस की, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि जब भी हमारा ब्रेन इन स्टेजेस में से होकर गुजर रहा होता है तो उस समय हमारे ब्रेन सेल्स में क्या-क्या बदलाव होता है? दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो वीडियो क्लिप दिख रही है उसमें हमारे ब्रेन सेल्स की अलग-अलग स्टेजेस में अलग-अलग एक्टिविटीज को दिखाया जा रहा है, जिसमें आप साफ तौर से ये देख सकते हैं कि हमारे ब्रेन सेल्स किस तरीके से अलग-अलग स्लीपिंग स्टेजेस में अलग-अलग तरीके से बिहेव करते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि अभी-अभी आपने आपके ही ब्रेन की एक बेहद ही रेयर वीडियो क्लिप को तो जरूर देखा है।
Fact number 20.
क्या आपको पता है कि रशियन एस्ट्रोनॉट्स के स्पेस सूट की कीमत बाकी के एस्ट्रोनॉट्स के स्पेस सूट की तुलना में काफी ज्यादा होती है? लेकिन यहां पर सबसे बड़ा ट्विस्ट यह है दोस्तों कि इसके पीछे का कारण कोई एडवांस इक्विपमेंट नहीं बल्कि एक बेहद ही अजीब सा ट्रेडिशन है। असल में दोस्तों, इस ट्रेडिशन के अनुसार रशियन एस्ट्रोनॉट्स मिशन पर जाने से पहले जिस बस में रॉकेट लॉन्चर साइट तक पहुंचते हैं वो उस बस के पहिए पर यूरिन करते हैं, और यही वो कारण है जिसके चलते हुए उनके स्पेस सूट को कुछ इस तरीके से डिजाइन करना पड़ता है कि वो कंफर्टेबली इस ट्रेडिशन को फॉलो कर सकें, और यही चीज उनके स्पेस सूट को काफी ज्यादा कॉस्टली भी बना देती है। क्या इस fact से पहले आप इस अजीब से ट्रेडिशन के बारे में जानते थे? कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Fact number 19.
क्या आपको पता है कि जापान में हर छह साल के बाद लॉग राइडिंग फेस्टिवल को भी आयोजित किया जाता है, जिसमें एक बारह टन के जायंट लॉग को कुछ इस तरीके से पहाड़ी के ऊपर से नीचे की तरफ धकेला जाता है और यंग जापानीज लोग कुछ इस तरीके से उस लॉग के ऊपर बैठकर उसकी राइड करते हैं। असल में दोस्तों, लोगों का कुछ ऐसा मानना है कि ऐसा करने से वो दुनिया के सामने ये रिप्रेजेंट करते हैं कि जापानीज कितने ज्यादा बहादुर और पावरफुल होते हैं, और यही वो कारण है जिसके चलते हुए इस फेस्टिवल को दुनिया के सबसे ज्यादा अजीबोगरीब फेस्टिवल्स में से भी एक फेस्टिवल माना जाता है, जिसमें कुछ भी हो सकता है। Strange but true.
Fact number 18.
क्या आपको पता है कि साल 1930 के आसपास एक छोटे टाइम पीरियड के दौरान यूके में जॉर्ज बेनी रेल प्लेन नाम की भी एक हाई स्पीड ट्रेन को बनाकर तैयार किया गया था, जिसको कुछ इस तरीके से दोनों साइड हाई स्पीड रोटर्स की सहायता से चलाया जाता था। असल में दोस्तों इन रोटर्स की सहायता से इस रेल की स्पीड बाकी की रेल्स की तुलना में काफी ज्यादा तेज हो जाया करती थी, जिसके चलते हुए साल 1930 में यह ट्रांसपोर्टेशन का एक बेहतरीन विकल्प भी साबित हुआ था। बट अनफॉर्चुनेटली क्योंकि इन तरीके की रेल्स को बनाने में काफी ज्यादा जगह और खर्च आ रहा था, तो आगे चलकर इस कॉन्सेप्ट को पूरे तरीके से ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। तो आप ये कह सकते हैं कि अभी अभी आपने साल 1930 की एक बेहद ही लाजवाब टेक्नोलॉजी को तो जरूर देखा है।
Fact number 17.
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि प्रेजेंट डेट में बूस्टर्स की सहायता से किसी भी रॉकेट को स्पेस में लॉन्च किया जाता है, जिसके बाद वो बूस्टर्स वापस अर्थ पर लैंड कर जाते हैं और हमारा रॉकेट अपने डेस्टिनेशन की तरफ आगे बढ़ जाता है। एंड मोस्ट प्रोबेबली आपने बहुत सारी रॉकेट लॉन्चिंग्स को किसी ना किसी न्यूज चैनल्स या फिर वीडियोस में तो जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आपने इस पूरे ही प्रोसेस को स्पेस से देखा है? दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो वीडियो क्लिप दिख रही है उसमें एक रॉकेट लॉन्चिंग को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से शूट किया गया है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से यह देख सकते हैं कि कैसे स्पेस से एक रॉकेट की लॉन्चिंग और उसके बूस्टर्स के सेपरेशन के बाद उसकी लैंडिंग दिखाई देती है। और वास्तव में रॉकेट लॉन्चिंग को इस अंदाज में सिर्फ और सिर्फ इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर मौजूद एस्ट्रोनॉट्स ही देख पाते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि अभी-अभी आपने अर्थ पर बैठे-बैठे ही कुछ बेहद ही लाजवाब तो जरूर देखा है।
Fact number 16.
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हैंड सैनिटाइजर को हमारी स्किन के ऊपर डालते ही वो हमारी स्किन के ऊपर मौजूद बैक्टीरिया को खत्म करना शुरू कर देता है, लेकिन क्या आपने इस पूरे प्रोसेस को कभी भी अपनी आंखों से देखा है? दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो वीडियो क्लिप दिख रही है उसमें एक हैंड सैनिटाइजर के द्वारा हमारी स्किन के ऊपर मौजूद बैक्टीरिया को धीरे-धीरे खत्म करता हुआ दिखाया जा रहा है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से यह देख सकते हैं कि कैसे एक हैंड सैनिटाइजर को भी हमारी हथेली के ऊपर मौजूद बैक्टीरिया को पूरी तरीके से खत्म करने में अप्रोक्सीमेट एक से डेढ़ मिनट तक का समय लगता है। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें तो उसको डालने के कुछ देर के बाद ही किसी भी चीज को कंज्यूम करें। तो आप ये कह सकते हैं कि अभी अभी आपने कुछ बेहद ही रेयर तो जरूर देखा है।
Fact number 15.
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि इंसानी ब्लड मोटे तौर पर प्लाज्मा, डब्ल्यूबीसी, आरबीसी और प्लेटलेट से मिलकर बना होता है, और यही वो कारण है जिसके चलते हुए अगर किसी भी इंसानी ब्लड की एक ड्रॉप को चार या उससे ज्यादा दिनों तक बिना टच करे सिर्फ और सिर्फ हवा के कांटेक्ट में ही रखा जाता है तो वो एक तरीके से कांच के जैसे मटेरियल में कन्वर्ट हो जाती है। And I am damn sure आप में से बहुत ही कम लोगों ने इस पूरे ही प्रोसेस को अपनी आंखों से देखा होगा। दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको एक ह्यूमन ब्लड ड्रॉप को हवा के कांटेक्ट में आकर ड्राई होता हुआ दिखाया जा रहा है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से यह देख सकते हैं कि हवा के कांटेक्ट में आने के बाद कैसे धीरे-धीरे रिएक्ट करके ये ब्लड एक तरीके से कांच के जैसे मटेरियल में कन्वर्ट हो जाता है, जिसे आप कुछ इस तरीके से अलग-अलग पीसेस में तोड़ भी सकते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि अभी-अभी आपने आपकी ही ब्लड की एक बेहद यूनिक क्वालिटी को तो जरूर देखा है।
Fact number 14.
दोस्तों आपने बहुत सारी एडवांस कंट्रीज में कुछ इस तरीके की रोबोटिक कार पार्किंग्स को तो जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि ये टेक्नोलॉजी भी भविष्य की नहीं बल्कि साल 1960 की है। असल में दोस्तों बहुत ही कम लोगों को यह मालूम होगा, लेकिन साल 1960 में लंदन के साउथ वर्क में दुनिया की सबसे पहली जिड पार्क नाम की ऑटोमेटिक कार पार्किंग को बनाकर तैयार किया गया था, जो कि उस समय पर इतने बड़े स्केल पर फेमस हुई थी कि आज प्रेजेंट डेट में इसी कॉन्सेप्ट को एडॉप्ट करते हुए बहुत से एडवांस कंट्रीज अपने देश में कुछ इस तरीके की रोबोटिक कार पार्किंग्स को बहुत बड़े स्केल पर बना रहे हैं। तो फाइनली अब आप इन तरीके की कार पार्किंग्स की असली हकीकत भी जानते हैं।
Fact number 13.
दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं कि एक इंसान की किडनी में मैक्स टू मैक्स कितने स्टोन्स हो सकते हैं, तो आप बोलेंगे तीन, चार, मैक्स टू मैक्स दस, राइट। लेकिन क्या आपको पता है कि साल 2009 में यूरोलॉजिस्ट आशीष रबनदाल पाटिल ने जब एक पेशेंट की किडनी को चेक किया तो उस किडनी के अंदर कुछ इस तरीके से काफी ज्यादा स्टोन्स दिखाई दिए, और जब इन स्टोन्स को उसकी किडनी से बाहर लाया गया तब जाकर यह पता चला कि उस पेशेंट की किडनी के अंदर 10 या 12 स्टोन्स नहीं बल्कि एक लाख बहत्तर हजार एक सौ पचपन स्टोन्स थे। और उसी के बाद से ही आशीष के नाम एक बार में सबसे ज्यादा किडनी स्टोन्स निकालने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी हासिल है। Strange but true.
Fact number 12.
क्या आपको पता है कि आइसलैंड में एक वॉल्केनो इरप्शन के बाद एक रॉक नेचुरली एक एलिफेंट की शेप में कन्वर्ट हो गई, और यही वो कारण है जिसके चलते हुए इस रॉक को एलिफेंट रॉक के नाम से भी जाना जाता है। तो ये तो बात हो गई इस रॉक की। अब बात करते हैं कुछ इंटरेस्टिंग चीज की। दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो वीडियो क्लिप दिख रही है वो आइसलैंड के एलिफेंट रॉक की है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से ये देख सकते हैं कि कैसे नेचुरली ये रॉक वॉल्केनिक इरप्शन के चलते हुए कुछ इस तरीके से एक परफेक्ट एलिफेंट की हेड की शेप में कन्वर्ट हो गई है। तो आप ये कह सकते हैं कि अभी अभी आपने कुछ बेहद ही लाजवाब तो जरूर देखा है।
Fact number 11.
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि किसी भी ट्री या फिर प्लांट की लीफ एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने के बाद अपने अंदर से ऑक्सीजन को रिलीज करती है। बेसिकली इस पूरे प्रोसेस को लीफ के अंदर मौजूद स्टोमेटा पोर के द्वारा किया जाता है, और उस कंडीशन में ये कुछ इस तरीके से मूव करता है कि मानो प्लांट की लीफ एक तरीके से सांस ही ले रही हो, लेकिन नेकेड आई से इस चीज को देख पाना बिल्कुल ही इंपॉसिबल होता है। तो जो चीज इंपॉसिबल होती है उसी को तो पॉसिबल बनाते हैं हम। दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको एक प्लांट की लीफ को माइक्रोस्कोप से दिखाया जा रहा है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से ये देख सकते हैं कि कैसे स्टोमेटापोर कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने और ऑक्सीजन को रिलीज करने की स्टेज में एक तरीके से ऐसे मूव करता है कि मानो ये हकीकत में सांस ले रहा हो। तो आप ये कह सकते हैं कि अभी अभी आपने कुछ बेहद ही रेयर तो जरूर देखा है।
Fact number 10.
दोस्तों इस सीरीज में मैंने आपको दुनिया की सबसे पहली फोटोग्राफ को दिखाया था, लेकिन क्या आपने इस पूरी दुनिया की सबसे पहली ऐसी फोटोग्राफ को देखा है जिसमें किसी भी इंसान को कैप्चर किया गया था? दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो इमेज दिख रही है उसे पेरिस में साल 1838 के आसपास क्लिक किया गया था, और इस इमेज को दुनिया की सबसे पहली ऐसी इमेज माना जाता है जिसमें किसी भी लिविंग ह्यूमन की एग्जिस्टेंस को कैप्चर किया गया था। तो आप ये कह सकते हैं कि अभी अभी आपने कुछ बेहद ही रेयर तो जरूर देखा है।
Fact number 9.
क्या आपको पता है कि जब भी आकाशीय बिजली अर्थ के सरफेस पर गिरती है तो उसका टेम्परेचर सन के सरफेस टेम्परेचर से भी ज्यादा होता है और यही वो कारण है जिसके चलते हुए जब भी बिजली किसी भी रेत से भरी हुई जगह पर गिरती है तो ये रेत को मेल्ट करके एक तरीके से ग्लास जैसे मटेरियल में कन्वर्ट कर देती है। असल में दोस्तों किसी भी लाइटनिंग को फेस करने के बाद सैंड कुछ इस तरीके से एक ठोस फॉसिल के रूप में कन्वर्ट हो जाती है, जिसकी क्वालिटी काफी हद तक मिलती जुलती होती है एक ग्लास से, और इस कंडीशन में इस सॉइल को फुलग्यूरिटीज के नाम से पुकारा जाता है, जिसको कलेक्ट करके बहुत सी कंपनीज अलग-अलग देशों में हजारों रुपए में बेचती भी हैं। क्या इस fact से पहले आप इस अमेजिंग घटना के बारे में जानते थे? कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Fact number 8.
क्या आपको पता है कि इस दुनिया में मौजूद हार्ड क्लैम एनिमल, जो कि बेसिकली देखने में कुछ इस तरीके के दिखते हैं, उन्हें काफी ज्यादा अमेजिंग फिल्टर फीडर माना जाता है, क्योंकि दोस्तों ये पानी में मौजूद कुछ स्पेसिफिक एलिमेंट को फिल्टर करने के बाद ही अपने पेट को भरते हैं। लेकिन क्योंकि दोस्तों इनका ये फिल्ट्रेशन काफी ज्यादा फास्ट और छोटे वे में होता है, तो इस दुनिया में बहुत ही कम ऐसे लोग होंगे जिन्होंने इनके फिल्ट्रेशन प्रोसेस को अपनी आंखों से देखा होगा। तो समझ तो आप गए होंगे, चलिए इस चीज को भी देख ही लेते हैं। दोस्तों वेब की स्क्रीन पर आपको एक हार्ड क्लैम के द्वारा अपने पानी को फिल्टर करता हुआ दिखाया जा रहा है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से ये देख सकते हैं कि एनिमल अपनी डाइट को कंज्यूम करने के लिए कितने फास्ट वे में अपने आसपास मौजूद पानी को फिल्टर करता है। And that's really strange.
Fact number 7.
दोस्तों आपने कभी ना कभी पिलो फाइट को तो जरूर खेला होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि श्रीलंका इसी चीज को एक नेक्स्ट लेवल पर ले जा चुका है। असल में दोस्तों बहुत ही कम लोगों को यह मालूम होगा, लेकिन श्रीलंका में एथलीट पिलो फाइट नाम के एक स्पोर्ट को भी खेला जाता है, जिसमें दो एथलीट कुछ इस तरीके से एक वुडन बीम के ऊपर बैठकर एक दूसरे के साथ पिलो फाइट को खेलते हैं, और जो भी इंसान अपने बैलेंस को बनाए रखकर दूसरे इंसान को कुछ इस तरीके से पानी में गिरा देता है, वो अगले राउंड के लिए क्वालिफाई कर जाता है। और यही वो कारण है जिसके चलते हुए इस स्पोर्ट को काफी ज्यादा अजीब और यूनिक भी माना जाता है। मतलब इस दुनिया में अब कुछ भी चल रहा है।
Fact number 6.
दोस्तों आपने अक्सर शादी में लोगों को ये कहता हुआ तो जरूर सुना होगा कि हम मेहमानों के सामने पूरी तरीके से बिछ गए, लेकिन क्या आपको पता है कि फ्रेंच पॉलिनेशन के लोग इसी चीज को कुछ ज्यादा ही सीरियस ले गए हैं। असल में दोस्तों इस कंट्री की एक परंपरा के अनुसार शादी में लड़की की साइड वाले सभी लोग कुछ इस तरीके से जमीन पर लेटकर एक ह्यूमन कारपेट को बनाते हैं, और उसके बाद दूल्हा और दुल्हन के सभी रिलेटिव्स कुछ इस तरीके से उनके ऊपर चढ़कर या फिर रोल करते हुए शादी में एंट्री करते हैं। असल में दोस्तों लोगों का कुछ ऐसा मानना है कि ऐसा करने से दूल्हा और दुल्हन की आगे आने वाली जिंदगी काफी ज्यादा खुशहाल और शांत रहती है, और इसीलिए इस अजीब सी परंपरा को यहां पर निभाया जाता है। Strange but true.
Fact number 5.
दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो प्लांट की लकड़ी दिख रही है उसको काफी ज्यादा चमत्कारी माना जाता है, क्योंकि दोस्तों ये कोई लकड़ी है ही नहीं। असल में दोस्तों ये कुछ और नहीं बल्कि एक जीता जागता इंसेक्ट है जिसको कि स्टिक बग के नाम से जाना जाता है। अमेजिंग बात यह दोस्तों कि इस इंसेक्ट की बॉडी कुछ इस तरीके से ग्रो करती है कि इसे देखकर यह पता लगा पाना काफी ज्यादा मुश्किल होता है कि आपकी आंखों के सामने मौजूद चीज एक प्लांट की सिंपल सी लकड़ी है या फिर जीता जागता इंसेक्ट, और इसी कारण इसको घोस्ट इंसेक्ट के नाम से भी जाना जाता है। सच में अमेजिंग।
Fact number 4.
क्या आपको पता है कि साउथ ईस्ट एशिया में पाए जाने वाला ग्रेट आर्गस फीसेंट को काफी ज्यादा शांत स्वभाव पक्षी माना जाता है, लेकिन बात अगर इसकी डिफेंस मैकेनिज्म की की जाए तो ये अच्छे अच्छों की रात की नींद उड़ा सकता है। कैसे, चलिए दिखाता हूं। दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको ग्रेट आर्गस फीसेंट के डिफेंस मैकेनिज्म को दिखाया जा रहा है, जिसमें आप बेहद ही साफ तौर से ये देख सकते हैं कि ये अपने एनिमी को डराने के लिए चंद ही सेकंड्स में अपने विंग्स को खोलकर उनको बेहद ही बड़े और अजीब सी सिचुएशन में ला देता है। और यही वो कारण है जिसके चलते हुए ये बिना लड़े सिर्फ उन्हें डराकर ही खुद से दूर भगा देता है। सच में प्रकृति ने किसी ना किसी को कुछ ना कुछ बेहद ही अमेजिंग क्वालिटी से तो जरूर नवाजा है।
Fact number 3.
दोस्तों आपने वो लाइन तो जरूर सुनी होगी जिसमें कहा जाता है कि एकता में शक्ति है, और उसी का ही जीता जागता एग्जांपल सौ फ्लाइज भी हैं। असल में दोस्तों जब सौ फ्लाइज अपनी लार्वा स्टेज में होती हैं और उस कंडीशन में इन्हें एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करना होता है तो ये एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करके कुछ इस तरीके से एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करती हैं। ऐसा सिर्फ इसलिए किया जाता है दोस्तों क्योंकि उस कंडीशन में अगर इनका कोई भी एनिमी इनको देखे तो उसे ये छोटे छोटे लार्वा की जगह एक काफी बड़ा इंसेक्ट नजर आए और वो इनको परेशान ना करे। और ये चीज अपने आप में काफी ज्यादा अमेजिंग है कि कैसे छोटे छोटे इंसेक्ट भी इस चीज को समझते हैं कि एकता में शक्ति है।
Fact number 2.
दोस्तों ये वाला फैक्ट करंट अफेयर की टच पर है। क्या आपको बताया कि अभी हाल ही में वेस्ट बंगाल में भारत की सबसे पहली बोर्ड लाइब्रेरी को बनाकर तैयार किया गया है और इस लाइब्रेरी में बच्चों के लिए इंग्लिश और बांग्ला लैंग्वेज की 500 बुक्स और फ्री वाईफाई की सुविधा भी दी गई है। साथ ही साथ वयस्कों के लिए इस लाइब्रेरी का शुल्क मात्र सौ रुपए है और ये चीज वास्तव में काफी ज्यादा सराहना योग्य है।
Fact number 1.
Bullet का इंजन इतनी तेज आवाज क्यों करता है? असल में दोस्तों इस चीज को भी आपने कभी ना कभी नोटिस तो जरूर किया होगा कि बुलेट का इंजन काफी ज्यादा बड़ी और पावरफुल सुपर बाइक्स की तुलना में भी काफी ज्यादा तेज आवाज करता है, लेकिन आखिर ऐसा क्यों होता है? असल में दोस्तों बहुत ही कम लोगों को यह मालूम होगा, लेकिन रॉयल एनफील्ड ने हथियार बनाने वाली कंपनी की तर्ज पर अपने बिजनेस को शुरू किया था, जो कि एनफील्ड राइफल्स के नाम से फेमस था। और उसके बाद साल 1901 में कंपनी ने मोटरसाइकिल बनाने की शुरुआत की और उस समय इस मोटरसाइकिल की टैगलाइन थी तोप की तरह दिखने वाली, गोली की तरह चलने वाली। यानी कि यह बात साफ है कि बुलेट के इंजन को स्पेशली कुछ इस तरीके से ही डिजाइन किया गया था जिसके चलते हुए वो काफी ज्यादा तेज आवाज करे। लेकिन आखिर एक इंजन इतनी तेज आवाज कैसे कर सकता है? असल में दोस्तों सभी बाइक्स में तीन तरीके के इंजन का इस्तेमाल किया जाता है। पहला स्क्वायर इंजन, जिसमें पिस्टन की रॉड की लेंथ और सिलेंडर का डायमीटर इक्वल होता है। सेकंड ओवर स्क्वायर इंजन, इसमें सिलेंडर का डायमीटर पिस्टन रॉड की लेंथ की तुलना में ज्यादा होता है, जिसकी वजह से इसमें पिस्टन का मूवमेंट काफी ज्यादा फास्ट होता है, जिसके चलते हुए इसमें आरपीएम और पावर ज्यादा जनरेट होती है। अब क्योंकि इसमें पिस्टन का मूवमेंट काफी ज्यादा तेज होता है तो इन तरीके की बाइक्स कम आवाज में तेज स्पीड के साथ दौड़ सकती हैं और इसीलिए सुपर बाइक्स में इन्हीं तरीके के इंजन का इस्तेमाल किया जाता है। अब दोस्तों बात अगर तीसरे इंजन की की जाए तो वो है अंडर स्क्वायर इंजन। इसमें सिलेंडर का डायमीटर पिस्टन की रॉड की लेंथ की तुलना में कम होता है, जिसकी वजह से इन तरीके के इंजन में पिस्टन का मूवमेंट थोड़ा स्लो होता है। एंड एज अ रिजल्ट जब इस तरीके का इंजन अपने अंदर से एक्स्ट्रा गैसेस को साइलेंसर के थ्रू बाहर निकालता है तो उनकी इंटेंसिटी काफी ज्यादा हाई होती है और यही वो कारण है जिसकी वजह से हमें बुलेट के इंजन में रुक रुक के थंप थंप जैसी आवाज सुनाई देती है, क्योंकि इसमें पिस्टन स्लो स्पीड के साथ लेकिन पूरे ही पावर के साथ एक्स्ट्रा गैसेस को अपने अंदर से बाहर धकेलता है। सो फाइनली अब आप ये जानते हैं कि बुलेट का इंजन इतनी तेज आवाज क्यों करता है। I hope दोस्तों आज की वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी हुई। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को दिल खोलकर लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां भी मैं शॉर्ट शॉर्ट facts और बैक से मूवमेंट को टाइम टू टाइम शेयर करता रहता हूं, जिसका लिंक आपको स्क्रीन पर या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक और फ्रेश कमाल वीडियो में आप सभी से दोबारा मुलाकात होगी दोस्तों। जय हिंद।